साथियों, जय हिंद। पिछले दो दिनों से देश में पेंशन को लेकर हलचल मचा है। कोई कह रहा है कि सरकार पेंशन के नाम पर लॉलीपॉप दे रही है। वहीं अगर हम बात करें केंद्रीय कर्मचारियों का, तो केंद्रीय कर्मचारी का एक वर्ग कह रहा है कि OPS लागू होना चाहिए। वहीं बात करें कर्मचारियों के दूसरे वर्ग की, जो कुछ हद तक यूनिफाइड पेंशन स्कीम यानी UPS से खुश हैं, का कहना है कि भले हमें ओल्ड पेंशन नहीं मिल रहा हो, लेकिन NPS से UPS कई गुना अच्छा है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको तीनों पेंशन में अंतर समझ में आ जाएगा, चाहे वो NPS हो, OPS हो या UPS हो। सबसे पहले यहाँ हम ओल्ड पेंशन स्कीम को देखते हैं कि उसमें कर्मचारियों को क्या-क्या मिलता था। बात करें कि अगर आप ओल्ड पेंशन स्कीम के तहत 25 साल सर्विस देते हैं, यानी 25 साल सेवा करते हैं, और उस समय आपका जो बेसिक पे है यानी मूल वेतन है वो पचास हज़ार रुपया है, यानी 25 साल सेवा करने के बाद आप रिटायरमेंट जाना चाहते हैं, उस समय आपका बेसिक पे यानी मूल वेतन पचास हज़ार रुपया है, तो ओल्ड पेंशन स्कीम के तहत आपको क्या-क्या मिलेगा ध्यान दीजिएगा आप। यहाँ पे मूल वेतन का 50% यानी कि पचास हज़ार का 50% यानी पच्चीस हज़ार रुपया प्लस आपको डीए मिलेगा ओल्ड पेंशन के तहत। वहीं पे बात करें फैमिली पेंशन की, तो फैमिली पेंशन मूल वेतन का 30% यानी कि पंद्रह हज़ार रुपया प्लस आपको डीए मिलेगा फैमिली पेंशन के तहत। ये ओल्ड पेंशन की स्कीम की हम बातें कर रहे हैं। वहीं पे न्यूनतम पेंशन जो था वो नाइन थाउजेंड रुपीज़ था, प्लस डीए आपका न्यूनतम पेंशन कम से कम नौ हज़ार रुपया होता। तो ये आपका ओल्ड पेंशन के तहत आपका क्या था कि बेसिक पे पर इतनी चीज़ें इस परसेंटेज के हिसाब से पैसा मिलता था। बात करें यूनिफाइड पेंशन स्कीम यानी UPS जो आया है वर्तमान में, उसके तहत अगर आप 25 साल तक सर्विस करते हैं और आपका उस समय बेसिक पचास हज़ार रुपया है, तो उसमें आपको क्या मिलेगा वो देख लीजिए। यहाँ पे आपको बेसिक पे का 50% यानी कि पच्चीस हज़ार रुपया प्लस डीआर यानी महंगाई राहत मिलेगा। आपको लग रहा होगा UPS और OPS दोनों में ये लगभग सेम रखा गया है। यहाँ भी आपको बेसिक पे का फिफ्टी परसेंट मिलेगा यानी पच्चीस हज़ार रुपया प्लस डीआर मिलेगा। वहीं पे सेकेंड पॉइंट देख लेते हैं, फैमिली पेंशन की बातें करें तो यहाँ पर भी कहा गया है कि मूल वेतन का 60% यानी कि तीस हज़ार रुपया प्लस डीआर आपको मिलेगा। वहाँ पे मूल वेतन कितना था, थर्टी परसेंट था। यहाँ पे जो फैमिली पेंशन का मूल वेतन का कर दिया गया वो कितना कर दिया गया है, सिक्सटी परसेंट कर दिया गया, यानी तीस हज़ार रुपया आपको क्या मिलेगा, फैमिली पेंशन मिलेगा अगर आपका बेसिक पे कितना है, पचास हज़ार रुपया है। वहीं पे अब आपका न्यूनतम पेंशन कितना कर दिया गया है, तो न्यूनतम पेंशन आपका कर दिया गया है मिनिमम दस हज़ार रुपया प्लस डीआर। तो यहाँ पे कई पॉइंट में बेनिफिट्स यहाँ पे दिया गया है, जैसे फैमिली पेंशन तीस परसेंट से बढ़ाकर साठ परसेंट कर दिया गया है। बाकी मूल वेतन जो फिफ्टी परसेंट था, जो लास्ट में जब आप रिटायर जाते थे तो आप बेसिक का फिफ्टी परसेंट मिलता था, यहाँ भी कहा गया है कि बेसिक का फिफ्टी परसेंट मिलेगा प्लस डीआर यानी महंगाई राहत आपको मिलेगा।
UPS में ग्रेच्युटी में नुकसान, यहाँ पे देख लीजिए कि 25 साल की नौकरी और पचास हज़ार रुपये के मूल वेतन यानी बेसिक पे पर पुरानी पेंशन स्कीम में जो ग्रेच्युटी बनती थी वो बारह लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये की बनेगी, जबकि यूनिफाइड पेंशन स्कीम में यह नौ लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये की होगी। यानी ग्रेच्युटी में क्या है, कुछ यहाँ पे नुकसान है। अब बात करें जो यूनिफाइड पेंशन स्कीम आया है उसमें नई स्कीम के तहत मूल वेतन यानी बेसिक पे के 50 परसेंट राशि पेंशन के रूप में मिलेगी, ये तो तय कर दिया सरकार ने, इसकी गारंटी दे रही है सरकार। साथ में गणना का फॉर्मूला क्या होगा, जैसे आप ओल्ड पेंशन स्कीम में आपका क्या होता था कि लास्ट मंथ का जो सैलरी होता था उसका 50 परसेंट आपको मिलता था। यहाँ पे गणना का तरीका क्या होगा, तो जिस दिन रिटायर आप होंगे उससे पहले 12 महीने में आपकी बेसिक सैलरी का औसत निकाला जाएगा, यानी लास्ट मंथ का नहीं देखा जाएगा ओल्ड पेंशन के तहत। यहाँ पे देखा क्या जाएगा कि पूरे 12 महीने का, यानी जिस साल आप रिटायर होंगे उस पूरे 12 महीने के आपके सैलरी का यहाँ पे क्या किया जाएगा, औसत निकाला जाएगा और उसका 50 परसेंट राशि पेंशन के रूप में दिया जाएगा। लगभग बातें सेम है, वहाँ पे लास्ट मंथ का था, यहाँ पूरे 12 महीने का औसत निकाल के उसका 50 परसेंट आपको दिया जाएगा। अगला जो महत्वपूर्ण पॉइंट है यहाँ पे देख लीजिए कि 50 परसेंट राशि किस शर्त पर मिलेगी। जैसे ओल्ड पेंशन में था कि कम से कम आपको 20 वर्ष नौकरी करनी होगी, 20 वर्ष सर्विस करने के बाद आपका जो पेंशन राशि था वो 50 परसेंट मिलता था। यहाँ पे इसको सरकार ने चेंज कर दिया है। यहाँ पे बताया गया है कि नौकरी को न्यूनतम 25 साल होने चाहिए, यानी अब आपको 50 परसेंट पेंशन पाने के लिए 20 साल के जगह आपको 25 साल नौकरी करनी पड़ेगी। यहाँ पे 5 साल क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, यानी 5 साल आपको ज़्यादा नौकरी यानी सर्विस करना पड़ेगा, किसके लिए, 50 परसेंट पेंशन के लिए। साथ में एक नया चीज़ जो जोड़ा गया, जो नए युवा के लिए, जो युवा खुश हैं इस चीज़ से, वो देख लीजिए यहाँ पे कि मेरी नौकरी कम साल की है। हम बात करें कि कई लोग होते हैं 10 साल 12 साल नौकरी करके चले जाते हैं, उनका मन नहीं लगता, यानी बहुत सारा कारण होता है। तो उसमें क्या होगा, आप यहाँ पे देख लीजिए कि न्यूनतम 10 साल की नौकरी से रिटायर हुए तो दस हज़ार रुपये पेंशन मिलेगी। यहाँ पे बहुत बड़ी बात कही गई है, अगर आप कम से कम 10 साल नौकरी करके अगर चले जाते हैं, यानी नौकरी आगे नहीं करना चाहते हैं, तो आपको इतनी गारंटी दी गई कि कम से कम आपको दस हज़ार की पेंशन मिलेगी। ये नई गारंटी दी गई जो ओल्ड पेंशन स्कीम में ये बातें नहीं था। तो ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि कम से कम आपको गारंटी दे रहा है कि आप 10 साल एक दिन भी नौकरी करके अगर छोड़ के जाते हैं तो कम से कम आपको दस हज़ार पेंशन और साथ में आपको डीआर मिलेगा। ये बड़ी बात है। अब हम बातें करते हैं कि ओल्ड पेंशन स्कीम में क्या था। आपको पता है कि इसमें कर्मचारियों का कोई भी योगदान नहीं था ओल्ड पेंशन स्कीम में, लेकिन यहाँ पे इसका बोझ कर्मचारियों पे पड़ने वाला है। ये बहुत बड़ा है, ये इसका मुद्दा सभी कर्मचारी जो एक बड़ा वर्ग जो इस यह मुद्दा उठा रहा है कि हमारा ही पैसा सरकार लेके हमें देगा, क्योंकि ओल्ड पेंशन स्कीम में कर्मचारियों का कोई भी योगदान नहीं था। तो यहाँ पे बातें आप समझ लीजिए।
इसका बोझ कर्मचारी पर पड़ेगा। कर्मचारियों का योगदान टेन परसेंट बना रहेगा। अभी जो आप NPS के तहत, न्यू पेंशन स्कीम के तहत कर्मचारी कितने परसेंट देते हैं तो टेन परसेंट योगदान होता है। वहीं पे जो सरकार का योगदान होता है वो फोर्टीन परसेंट होता है, तो जो NPS में जमा होता है। लेकिन UPS में क्या होगा कि इसका योगदान यहाँ पे सरकार का बढ़ जाएगा, यानी सरकार अब योगदान चौदह परसेंट की जगह एटीन पॉइंट फाइव परसेंट देगी। कर्मचारी का योगदान स्थिर रखा गया है, टेन परसेंट ही कर्मचारी योगदान देगा, लेकिन सरकार का योगदान चौदह परसेंट से बढ़ाकर अठारह पॉइंट फाइव परसेंट कर दिया गया है। साथ में ये भी कहा गया है कि वह हर तीन साल में समीक्षा करेगी कि क्या इसे बढ़ाया जाए। ये भी महत्वपूर्ण पॉइंट बताया गया है। साथ अब आप सोच रहे होंगे कि अब आप सोच रहे होंगे कि सिर्फ OPS और UPS की बातें हो रही है, NPS की बातें क्यों नहीं हो रही है। तो कर्मचारी का जो कुछ वर्ग है, कुछ वर्ग क्या बहुत बड़ा वर्ग है, वो क्यों खुश है? वो इसीलिए खुश है कि NPS में उन्हें कुछ भी नहीं मिल रहा था, पूरा शेयर बाजार पे डिपेंड था। बीस साल पच्चीस साल नौकरी करके जाते पता चलता कि पाँच हज़ार भी पेंशन नहीं मिलता। तो इसलिए जो हद तक कर्मचारी है वो UPS से खुश हैं। बाकी वो तो सभी चाहते हैं कि ओल्ड पेंशन लागू हो, लेकिन UPS भी उनके लिए कुछ कम नहीं है, क्योंकि सरकार एक गारंटी दे रही है। अब हम बात कर लेते हैं UPS में कितनी पेंशन बनेगी। जो नॉर्मल बातें हैं तो आप यहाँ पे उसका फॉर्मूला देख लीजिए। सबसे पहले अगर आप 10 साल तक नौकरी करते हैं तो मिनिमम आपको दस हज़ार पेंशन मिलेगा प्लस डीए मिलेगा। ग्यारह साल की नौकरी तक आपको 22 परसेंट क्या मिलेगा, डीए का मिलेगा प्लस बेसिक ऑफ डीए मिलेगा। ट्वेल्व बारह साल करते हैं तो चौबीस परसेंट, तेरह साल करते हैं तो छब्बीस परसेंट बेसिक का मिलेगा, चौदह साल करते हैं तो अट्ठाईस परसेंट, पंद्रह साल करते हैं तो तीस परसेंट और सोलह साल करते हैं तो आपको बत्तीस परसेंट। इस तरह से यह बढ़ता चला जाएगा। आप देख लीजिए यहाँ पे कि लास्ट आपका पच्चीस साल तक यहाँ पे क्या हुआ है, दिया गया है। तो ओल्ड पेंशन स्कीम में ये सिस्टम था कि कम से कम आपको 20 साल नौकरी करके जानी पड़ेगी, उसके बाद ही आपको कोई पेंशन का सुविधा दिया जाएगा। लेकिन लेकिन यहाँ पर है आप 10 साल के बाद किसी भी वर्ष में आप नौकरी छोड़कर जाएंगे तो आपके बेसिक के रेशियो के हिसाब से आपको पेंशन मिलेगा। ये बहुत बड़ा बदलाव लाया गया है, क्योंकि बीच में आप 10 साल नौकरी करने के बाद आप कभी भी नौकरी छोड़ के जाएँ तो आपको पेंशन की गारंटी दी गई है। लेकिन ओल्ड पेंशन स्कीम में ऐसा नहीं था, आपको पूरे 20 साल के बाद ही कोई भी पेंशन की सुविधा थी। वहीं पे 50 परसेंट ओल्ड पेंशन में 20 साल बाद था, वहाँ यहाँ पे 50 परसेंट पेंशन के लिए आपको 25 वर्ष रखा गया है। तो आशा करता हूँ यह वीडियो आपको पूरी अच्छे ढंग से समझ में आ गया होगा कि NPS, UPS और ओल्ड पेंशन स्कीम में क्या अंतर है। अगर आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सरकारी कर्मचारियों से रिलेटेड कोई भी अपडेट सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको दिया जाता है। धन्यवाद।